टेस्ट में चैप्टर टू होगा और चैप्टर इक्कीस होगा रूल इलेवन तक। ओके, हाइब्रिड में बातें ना करें लास्ट राउंड। अच्छा जी, पेज फाइव फोर्टी नाइन पर आपका होमवर्क है आज, क्वेश्चन नंबर फोर, पाँच मिनट में करना है, ज़्यादा टाइम नहीं लगाना। कल कौन सा था क्वेश्चन? क्वेश्चन टेन। आज निकालें, क्वेश्चन फोर है होमवर्क, पेज नंबर फाइव फोर्टी नाइन पे। इसमें आखिरी दो कॉलम काट दें जी, मैं कल बता दूंगा किस काम के हैं, और शायद मैं आपको बताऊं ये किसी काम के नहीं है। उसने सेल्स टैक्स भी दिया हुआ है, सेल्स टैक्स डाल के प्राइस भी दी हुई है, बस वैल्यू एक्सक्लूडिंग सेल्स टैक्स से भी सवाल कर लेंगे तो सारा का सारा हो जाएगा। तो इस सवाल पे आपने चार से पाँच मिनट लगाने हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगाना घर में। क्लेवर वाले सवाल में कोई मसला आया हो क्वेश्चन टेन में? कितने लोगों का पहले टाइम में मैच कर गया था पेबल टू गवर्नमेंट? ओके, तशरीफ़ ले आए चैप्टर बीस में। आपको खोलने की ज़रूरत नहीं चैप्टर अठारह में से, लेकिन, अ, कई साल बाद आपका सेशन ऐसा सेशन आया है कि जिसमें इतने ज़्यादा न्यूमेरिकल हो गए हैं इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जितने शायद आज तक कभी नहीं हुए थे। पता नहीं आपके साथ वाले की बरकतें हैं, क्या चक्कर है। जैसे पेज चार सौ बारह पे क्वेश्चन फोर्टी वन है, देखा, देखा तो करें उसको मुस्कुरा के। पेज फोर ट्वेल्व पे क्वेश्चन फोर्टी वन है, फिर क्वेश्चन फोर्टी है नासिर वाला, ये भी हमारा हो गया। फिर ये आज़ादी एंड कंपनी वाला सवाल हमने टेस्ट में डाला था, जिसकी से पहली एडजस्टमेंट मैंने चेंज की थी, वो पेंडिंग है हमारी, बाकी ये सारा सवाल क्लास में करवा दिया हुआ है। इसके बाद ये सवाल आकाश कुमार वाला हुआ था, फिर इसके बाद बासित वाला सवाल हुआ था, फिर इसके बाद नोमान वाला सवाल हुआ था, फिर इसके बाद अब्बास वाला सवाल हुआ था, फिर इसके बाद अहमद असगर वाला सवाल हुआ था, फिर इसके बाद ये तैंतीसवां सवाल हुआ था, फिर बत्तीसवां सवाल, लुट्टी मच गई है। ये सवाल तो इसमें सिर्फ एक एडजस्टमेंट है जो मैंने समझानी है, फाइनेंशियल चार्जेस वाली है, बाकी इसमें एक लॉसेस का पॉइंट है, इस वजह से सिर्फ नहीं करवाया, तो बस बाकी तो इस सवाल में कुछ भी नहीं है। ये तो फारग सा सवाल था, इसको कराने की भी जरूरत नहीं है। ये भी सारे हो गए हैं, ये भी सारे हो गए हैं। ये कतील वाला सवाल तो बिजनेस के चैप्टर में करवा दिया था, दो में तोड़वा के आपको, एक कतील के नाम से डाल दिया था, एक मुबशर के नाम से। तकी वाले सवाल में बस ये एडजस्टमेंट एक मुश्किल थी, उसकी सैलरी दस परसेंट बढ़ रही है हर साल, तो ये एक टेस्ट में डाला था हमने, पहला या दूसरा टेस्ट था पता नहीं न्यूमेरिकल्स का, उसमें डाल के करवा दिया था। मुश्ताक वाला सवाल आपको बिजनेस के चैप्टर में करवा दिया हुआ है। वो जो सेल्समैन था चालीस हज़ार रुपया उसको पता नहीं तनख्वाह दे रहे हैं, उसमें से छः हज़ार रुपया per month entertainment of customer है, उधर चालीस की बजाय कोई और फिगर थी, तो ये सवाल वहाँ पे करवा दिया था। एम ई ने ऑफिस दुबई में ओपन किया जहाँ फर्नीचर भेजा, याद आ रहा होगा शायद आपको, ये सवाल वहाँ कर लिया था। हाँ ये बदर वाला नहीं कराया, वहाँ सैलरी का सवाल है सादा सा, कभी करना हुआ कर लीजिएगा। क्वेश्चन बाईस आपको करवा दिया हुआ है। क्वेश्चन बी क्या क्या लुट मच गई हुई है वैसे, मैं हैरान हो रहा था कल देख के। क्वेश्चन अठारह तो भी लॉसेस के चैप्टर के बाद होगा। क्वेश्चन सत्रह वाला सवाल करवा दिया, सोलह वाला करवा दिया हुआ है, चौदह वाला करवा दिया हुआ है, तेरह वाला करवा दिया हुआ है। तो यानी पिछले तकरीबन ये ग्यारह ग्यारह सालों के सवाल हमने कर लिए हैं। अब और ज़्यादा किया तो हमें कुछ होने का डर है, इसलिए हम चैप्टर एटीन को पॉज पे डाल रहे हैं। अब आज आके चैप्टर तेईस के सवालों को हमने शुरू कर दिया है। तो हज़ारों साल बाद कोई ऐसा सेशन आया जिसमें इतने ज़्यादा सवाल हुए हैं। अच्छा जी, प्रॉबेबली आपके साथ वाले की बरकतें हैं और तो कुछ भी मुझे मुझे कोई अपेरेंट रीज़न नजर नहीं आ रही, शायद कोई ऐसा बच्चा बैठा हुआ है क्लास में इसकी वजह से ऐसा हुआ है। अच्छा जी, पेज फोर सेवेंटी सिक्स, पे आ जाएं। हो सकता है ऑनलाइन में हो कोई बच्चा ऐसा, हो सकता है हाइब्रिड में हो, हो सकता है सब पढ़ ही ना रहा हो। अच्छा, आ, हमने पढ़ा था जी आ, कि थर्ड शेड्यूल की चीज़ें अगर आप मंगवाएं तो उनके ऊपर टैक्स जो है वो इन 25% रेट पे लग सकता है। Federal government declared a tax on goods third schedule shall be collected at such rates. Federal government directed to charge sales tax rate of 25% on import and subsequent sale of following third schedule items. ये तो एक डब्बा था, इसे छोड़ें, ये लॉ का हिस्सा नहीं है, पढ़ा दूंगा कभी। स्पेशल रेट्स ऑफ टैक्स, तो फेडरल गवर्नमेंट प्रेस्क्राइब करेगी हायर और लोअर रेट ऑफ टैक्स। तो फेडरल गवर्नमेंट ने थर्ड शेड्यूल के अलावा वाली चीज़ों पे भी 25% रेट लगा दिया हुआ है। इसमें वो पास्ता वाली बात, सन ग्लासेस वाली बात अगर कल किसी ने माइंड की है तो <laughs> माजरत भाई, कोई नहीं, चीज़ें आप लोग इस्तेमाल करें करें, मैं तो नहीं मना कर रहा, लेकिन कुदरती चीज़ों की तरफ आए आहिस्ता आहिस्ता। अच्छा, however sales tax at 25% will be लगा on sale of locally manufactured goods. अगर आप ये चीज़ें पाकिस्तान में बनाएं, लोकली मैन्युफैक्चर करें, तो इन पे भी सेल्स टैक्स लगेगा 25%। S U Vs and C U Vs गाड़ियों को कहते हैं, डिफरेंट किस्म की। कुछ गाड़ियाँ होती हैं जिसमें डिग्गी नजर आ रही होती है, कुछ गाड़ियाँ होती हैं जिसमें डिग्गी नजर नहीं आ रही होती, समझ आ रही है? गाड़ियों के अंदर आप देखते हैं डिग्गी के अंदर क्या पड़ा हुआ नजर आ रहा होता है, कुछ गाड़ियों की डिग्गी बंद होती है। ये गाड़ियों की डिफरेंट कैटेगरीज हैं, उस चक्कर में हमें पढ़ने की जरूरत नहीं। इसी तरह कोई भी गाड़ियाँ पाकिस्तान में जो चौदह सौ सीसी से ऊपर हैं, या कोई भी local manufacture double cabin pickup गाड़ियाँ हैं, छोड़े पड़े क्या, तो बस कुछ चीज़ें हैं जिनके ऊपर रेट क्या है, पच्चीस फीसद, बस ये ये सारी बात है, ये सारी चीज़ें याद नहीं करनी। कुछ चीज़ों पर रेट पच्चीस फीसद है, बस ये लॉ में बताया हुआ। चलें आज मेन चीज़ हमारी शुरू करें। ये कौन सा पेज है? फोर डबल सेवन। अच्छा भाई, सेल्स टैक्स जमा कराना किसकी जिम्मेदारी है? सेल्स टैक्स जमा कराना दो लोगों की जिम्मेदारी है पाकिस्तान में। नंबर वन, एक वो बंदा जो चीजें इंपोर्ट कर रहा है at the stage of import, अगर उसने इंजन इंपोर्ट किया है तो इंजन इंपोर्ट करते साथ ही सेल्स टैक्स जमा करवाएगा। और दूसरा, उस बंदे की भी सेल्स टैक्स जमा कराने की जिम्मेदारी है जिसने सरासिफ को तीस लाख वाली गाड़ी पैंतीस लाख चालीस हजार की बेची है, उसमें जो फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड उसके पास आया है वो भी उसने गवर्नमेंट के खजाने में जमा कराना है। तो इंपोर्टर की जिम्मेदारी है गवर्नमेंट के खजाने में सेल्स टैक्स जमा कराना, और सेलर की जिम्मेदारी है। बायर की जिम्मेदारी बिल्कुल नहीं है गवर्नमेंट के खजाने में टैक्स जमा कराना, क्योंकि बायर क्या करता है, किया गाड़ी वाले एक लाख के टायर जब एक लाख अठारह हजार के जाके खरीदेंगे तो अठारह हजार गवर्नमेंट के खजाने में जमा नहीं कराएंगे, ये अठारह हजार जमा करवाएंगे जनरल टायर को। आगे जनरल टायर फिर सेलर है वो जाके गवर्नमेंट के खजाने में जमा करवाएगा। तो दो लोगों की पाकिस्तान में सिर्फ जिम्मेदारी है गवर्नमेंट के खजाने में टैक्स जमा कराना, सेलर की और इंपोर्टर की, बायर की जिम्मेदारी नहीं है। तो liability to pay sales tax, following person are liable to pay tax in case of sale of car. अगर गाड़ी सेल हो रही है, the person making the sale, जो गाड़ी सेल कर रहा है उसकी जिम्मेदारी है। In case of engine imported into Pakistan, the person importing the engine, तो जो बंदा इंजन इंपोर्ट कर रहा है उसकी जिम्मेदारी। बस ये दो बंदों की जिम्मेदारी है, सेलर की और इंपोर्टर की। These two persons are liable to pay sales tax.
ओके, लेकिन खुदा ना खास्ता, खुदा ना खास्ता कभी ऐसा भी हो सकता है कि बायर की जिम्मेदारी हो गवर्नमेंट के खजाने में टैक्स जमा कराने की। बड़ा रेयर सर्कमस्टांस में, ये जनरल रूल नहीं है। गवर्नमेंट वो गुड्स बता देगी, मे स्पेसिफाई गुड्स, गिनी चुनी, गिनी चुनी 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 गिनी चुनी चीज़ों में ये रूल है, कोई जनरल रूल नहीं है कि खरीदने वाला टैक्स जमा कराएगा। अब क्या होगा, मिसाल सुने और लिखें, फिर पहले सुने। सर आसिफ पैंतीस लाख चालीस हजार लेके घर से निकलेंगे, किया गाड़ी वालों को तीस लाख देंगे और पांच लाख चालीस हजार गवर्नमेंट के खजाने में जमा करा देंगे। ये अब जिम्मेदारी होगी बायर की। लेकिन अगर गवर्नमेंट कहेगी, वरना ये जनरल रूल, जनरल रूल क्या है, सर आसिफ पूरा पैंतीस लाख चालीस हजार जमा करवाएं किया गाड़ी वालों को और वो लोग जाके जमा कराएं पांच लाख चालीस हजार गवर्नमेंट के खजाने में। लेकिन अगर किया वाले को गड़बड़ करते हुए पाए जाएं तो गवर्नमेंट हो सकता है रूल बदल दे और कहे तीस लाख आप उनको दे दें और फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड हमारे पास रखवा दें। ये फिर बहुत रेयर सर्कमस्टांस है, गिनी चुनी चीजों में गवर्नमेंट रूल बनाएगी। पहले पढ़ लेने दें फिर लिखिएगा। The federal government with the approval of, uh, the board, sorry, the federal board with the approval of federal minister in charge may specify goods where person buying supply, जहां बंदा चीजें खरीद रहा हो, where person buying supply is liable to pay। कौन सा बेचारा बंदा लायबल होगा? जो बाय कर रहा है चीजें। तो लिखें, सर आसिफ तीस लाख किया गाड़ी वालों को देंगे और फाइव लाख फोर्टी गवर्नमेंट को देंगे। चलें जी आगे बढ़ें। अब किसके पास जिम्मेदारी आ जाएगी? बायर के ऊपर। अच्छा जी, जनरल रेट टैक्स का अठारह परसेंट, लेकिन अगर गवर्नमेंट चाहे तो एक्स्ट्रा टैक्स लगा सकती है किसी हार्मफुल गुड्स पे, अठारह परसेंट तो दस परसेंट, कोई भी रेट लगा सकती है, लेकिन ये नहीं हो सकता। यानी मैक्सिमम किसी चीज़ पर थर्टी सिक्स परसेंट रेट लग सकता है, इससे ज़्यादा नहीं। तो नॉर्मल रेट अठारह लगेगा, जब आप चीज़ बाजार से खरीदने जाएंगे तो सौ रुपये वाली चीज़ वन ट्वेंटी एट की खरीद के आएंगे, इसे कहते हैं एक्स्ट्रा टैक्स। या आप सौ रुपये वाली चीज़ वन थर्टी की खरीदेंगे, या आप सौ रुपये वाली चीज़ वन थर्टी सिक्स की, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता सौ रुपये वाली चीज़ वन थर्टी सेवन की खरीदें। तो गवर्नमेंट को एक पावर अवेलेबल है कि एक्स्ट्रा टैक्स लगाए, लेकिन मैक्सिमम कितना? अठारह, तो फिर टोटल कितना हो जाएगा? थर्टी सिक्स, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। So that is called as extra tax.
बस हाइब्रिड में जागते रहना है। ओके, शुक्रिया। पढ़ें जी। ये भी एक्सेप्टेबल है, ये भी एक्सेप्टेबल है, ये भी एक्सेप्टेबल है, ये एक्सेप्टेबल नहीं। एग्जाम्पल गिवन कोई हार्मफुल गुड्स हो। Federal government may collect tax at such extra rate और अमाउंट, बट याद रखिएगा this is in addition to, ये नॉर्मल टैक्स के अलावा है, this is in addition to normal tax. Normal tax लिया जाएगा आपसे। The tax charge here, here, here कौन सा वाला है? Extra. The extra tax shall not be greater than 18%। 18 से ज्यादा नहीं हो सकता। तो नॉर्मल कितना हो गया? 18। एक्स्ट्रा कितने तक जा सकते हैं? 18 तक। अच्छा, ये बात अक्सर सेक्शंस में आया करेगी कि फेडरल गवर्नमेंट ना टैक्स लेने का तरीका बताएगी और वक्त बताएगी। ये बात अक्सर सेक्शंस के एंड पे डला हुआ करेगी, इसको बस ऐसे याद करना होगा। The federal government will also specify the mode manner. Mode क्या होता है टैक्स लेने का? जब बिल बनता है तो बिल के ऊपर 100 रुपए की बजाय 118 लिख दिए जाते हैं। The federal government will specify the mode, manner and time of payment of tax. एक बड़ी अजीब पावर अवेलेबल है फेडरल गवर्नमेंट को। फेडरल गवर्नमेंट और the board may in place of normal tax, federal government और बोर्ड में in place of normal tax, normal tax का मैकेनिज्म ही उठा के बदल देगी, पूरा लॉ ही बदल देगी। पता नहीं फिर कौन सा टैक्स होगा और उसका क्या नाम होगा, बबलू टैक्स से पता नहीं क्या टैक्स उसका नाम होगा। तो federal government may in place of normal tax levy लगाएगी और फिर इकट्ठा करेगी टैक्स एज ए डीम फिट, जो भी इसको मुनासिब हुआ, ऑन एनी गुड्स, गिनी चुनी गुड्स पे, कोई जनरल रूल नहीं है ये, तो गिनी चुनी चीजों पे लगा देगी। और फिर इसका मोड भी बताएगी, मैनर भी बताएगी, टाइम भी बताएगी, किस वक्त ये टैक्स लिया जाएगा। अच्छा जी, क्या सेल होने लगी है? गैस। किसको सेल होने लगी है? सीएनजी स्टेशन को। कौन सेल करने लगा है? सुई गैस, जो गैस बनाने वाली कंपनी है सुई गैस। क्या सेल होने लगी है? नेचुरल गैस। टू कौन सेल करने लगा? In case of sale of gas to CNG station, the Sui Gas shall charge sales tax at the rate of, आ जाके वही बात लिखी, कोई फायदा नहीं हुआ पढ़ने का, on the value of supply CNG consumers. और अगली बात वही लिखी हुई है जो हमने वीओएस की डेफिनेशन में पढ़ी थी, बिजली के बिलों वाली। बिजली के बिल पे सेल्स टैक्स कैसे लगेगा? बिजली के बिल के ऊपर हमने पढ़ा था सेल्स टैक्स कैसे लगेगा, price of electricity, rent, commission, including all duties and taxes except sales tax. As it is ये बात आपने वहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेनी है बस।
Value of VOS, VOS shall include price of gas, charges का लफ्ज़ एक्स्ट्रा याद कर लीजिएगा बस ऐसे ही, rent, commission and all duties and taxes except sales tax. तो वीओएस में किन किन चीजों को डालना है? जितने की आपने गैस खरीदी, जितने आपने कोई और ऊपर चार्जेस पे किए, कोई आपने लाइनें बिछाने का रेंट पे किया, कोई आपने जल्दी गैस मंगवाने के लिए कमीशन पे किया उनको, या all local provincial federal duties and taxes but excluding the amount of sales tax. तो ये वीओएस निकालने का तरीका। अच्छा जी, हमने रिटेलर्स पढ़े थे, जिन्होंने ये वाली क्लास नहीं ली हुई, देख लें इधर। रिटेलर्स दो किस्म के होते हैं, एक होते हैं बड़े रिटेलर, इनका मुश्किल से नाम है टायर वन रिटेलर। इन्होंने सेल्स टैक्स पे करना है नॉर्मल वे से और उन्होंने अपने आप को रजिस्टर भी करवाना है। एक होते हैं छोटे रिटेलर, इनको कहते हैं अदर देन टायर वन। इन्होंने पे करना है सेल्स टैक्स अपने बिजली के बिलों के साथ, not required to be registered. इन्होंने अपने आप को रजिस्टर नहीं कराना क्योंकि इनके बिजली के बिल में टैक्स लग के आ जाएगा। तो बड़े रिटेलर्स को टायर वन रिटेलर्स, छोटे रिटेलर्स को अदर देन टायर वन, इनका बिजली के बिलों में टैक्स लग के आ जाता है और इन्होंने नॉर्मल तरीके से टैक्स देना होता है। Tier one retailers shall pay tax in normal way at the rate of 18%। तो ये कौन से रिटेलर्स हो गए? बड़े। ये हमने डायग्राम नोट की थी चैप्टर 21 के पहले सफ़े पे, ये हमने डायग्राम नोट की थी चैप्टर 21 के पहले सफ़े पे। तस्वीर खींचने अगर किसी ने नहीं नोट की हुई तो। बड़े रिटेलर्स ने 18% टैक्स देना होता है और छोटे रिटेलर्स ने 18% टैक्स नहीं देना, उनसे सेल्स टैक्स मत लें, उनके बिजली के बिलों में टैक्स लग के आ जाएगा। Tier one retailers shall pay tax in the normal manner at the rate of 18%. Tax shall be charged through बिजली का bill from retailer the other than tier 1. इनका नाम क्या है? अजीब सा नाम है, other than tier 1 retailers. Tier 1 एक कैटेगरी है रिटेलर्स की, बड़ों की, अदर देन टायर 1। रेट क्या होंगे इनके जी? सेल्स टैक्स इन्होंने 5% देना है अगर इनका बिजली का बिल 20,000 तक है, और इन्होंने 7.5% सेल्स टैक्स देना है अगर बिजली का बिल 20,000 से ज्यादा है। मेरे ख्याल से ये याद करना पड़ेगा आपको, याद हो गया। अगर बिजली का बिल 20,000 तक है तो 5% टैक्स, और अगर बिजली का बिल 20,000 से ज्यादा है, और ये चीजों की सेल प्राइस पे नहीं होता, ये बिजली के बिल के ऊपर ही रेट लगा होगा बस, और दुकानदार की सेल नहीं पूछी जाती, छोटे मोटे रिटेलर्स होते हैं, इनको ज्यादा तंग नहीं किया जाता। अब वापडा वालों ने काम करना है, द इलेक्ट्रिसिटी सप्लायर, वापडा वालों ने काम करना है, इन्होंने डिपॉजिट कराना है ये टैक्स डायरेक्टली टू एफबीआर। वैसे लेना किससे है? दुकानदार से, और जमा किसको करा देना है? एफबीआर, बिजली के बिल में। बस थोड़ा सा टैक्स होता है, हज़ार दो हज़ार पे जो भी बनेगा बस। तो वापडा ने ये टैक्स लेके जमा करवा देना है।
ये हर कंज्यूमर के लिए होगा या सिर्फ?
नहीं नहीं, ये दुकानदारों के लिए, हम लोगों के लिए नहीं होगा।
कहते हैं ये जो टैक्स है ना अबव टैक्स, ये अबव टैक्स है पांच परसेंट या साढ़े सात percent. The above tax on other than tier one retailers is other than अठारह, ये अठारह नहीं है, अठारह नहीं लेंगे हम इनसे, is other than अठारह, ये अठारह के अलावा कोई और चीज है तो क्या है, पांच या साढ़े सात। That is other than further, ये फर्दर नहीं है, ये कहते हैं फर्दर टैक्स नहीं है, बस ये वो इसका पांच और साढ़े सात अलग ही रेट है। It is entirely other than extra tax, इनसे एक्स्ट्रा टैक्स भी नहीं लेंगे हार्मफुल गुड्स वाला, बस इनसे कोई टैक्स नहीं लेना। नाइन से अठारह लेंगे, नाइन से फर्दर लेंगे, नाइन से एक्स्ट्रा लेंगे, इनसे कितना लेंगे? अब ये लाइन बड़ी आसान सी है, पता नहीं क्लास के बाद बच्चे आके इसको कहते हैं मतलब बता दें, एक दफा पढ़ लें। The above tax is other than अठारह, जाहिर सी बात है क्योंकि ये पांच परसेंट है। The above tax is other than three, जाहिर सी बात है क्योंकि ये पांच परसेंट है। The above tax is other than extra, obviously. Factory के अंदर इनपुट यूज होते हैं मटेरियल और लेबर, और फिर आउटपुट निकलती है। मिसाल के तौर पे स्टील प्रोडक्ट्स, ये जो लोग स्टील प्रोडक्ट्स बनाते हैं, गवर्नमेंट ने इनको कहा हुआ है कि आउटपुट से मुराद है फैक्ट्री में जो चीजें बनी, आउटपुट से मुराद वो आउटपुट नहीं जो सेल इंटू सत्रह परसेंट होता है। आउटपुट, आउटपुट का मतलब है यूनिट्स, यानी जो चीजें बनी, finished goods, units of finished goods, factory में जो बनी, फैक्ट्री के आउटपुट क्या है। गवर्नमेंट ने आपकी मटेरियल और लेबर को देख के जज किया कि आप पचास यूनिट्स बना सकते हो। गवर्नमेंट ने आपके मटेरियल और लेबर को सामने लेके जज किया कि आप पचास यूनिट्स बना सकते हो, लेकिन आपने सोल्ड किए या बनाए सिर्फ फोर्टी सेवन यूनिट्स। अब गवर्नमेंट ने कहा कम से कम पचास यूनिट तो बनाओ, और आप बेच रहे हैं सिर्फ फोर्टी सेवन बना के। ऐसी सूरत में गवर्नमेंट कहेगी कम से कम हमें पचास पे तो टैक्स दे दो, हम आपसे फोर्टी सेवन का टैक्स नहीं लेंगे। लेकिन अगर आप इससे ज्यादा बना लो पचास से, वो फिर और बात है, फिर आप उसी पे ले आना। लेकिन गवर्नमेंट हमेशा आपकी मटेरियल और लेबर को जज करके आउटपुट जज करेगी। कॉलेज में कैसे होता है, कॉलेज में सीटें देख के पता चल जाता है कम से कम इतने बच्चे तो बिठाओ ना क्लास में, कम से कम इतने बच्चे तो बैठने चाहिए ना। तो कम से कम लेबर, लेबर से पता चल जाता है, अगर किसी ने हजार लेबर रखी हुई है, हजार बंदे, तो वो ज्यादा काम लेगा, किसी ने आठ सौ की लेबर रखी हुई है तो वो कम काम ले सकता है। तो गवर्नमेंट आपके मटेरियल और लेबर को देखकर मिनिमम आउटपुट आपको बता दिया करेगी कि कम से कम इतनी स्टील प्रोडक्ट्स आपने बनानी है। अब गवर्नमेंट ने कहा कम से कम आपने यूनिट्स ऑफ फिनिश गुड्स बनाने हैं पचास, और आपने सिर्फ बनाए सैंतालीस और बेचे भी सैंतालीस, आप टैक्स किस पे देंगे? पचास पे। ये सिर्फ स्टील प्रोडक्ट्स के लिए नोट कर लें। आज असल में हमने मेन न्यूमेरिकल अपना शुरू करने हैं, तो ये एक दो सेक्शन मैं क्लोज करके फिर न्यूमेरिकल्स की तरफ मूव करने लगा हूँ। इतनी देर में बच्चे भी सारे आ जाएंगे जो लेट आने वाले हैं।
Okay, tax on steel products, ship plates, कोई होंगी चीजें ये। For goods, for goods specified in thirteen schedule, तेरहवें शेड्यूल में कुछ चीजों के नाम दिए होंगे, हमारी बला से जो भी नाम दिए हों हमें क्या, जैसे थर्ड शेड्यूल है ना एक, तो तेरहवां शेड्यूल भी कोई होगा, तेरहवें शेड्यूल में कुछ चीजों के नाम दिए होंगे। The minimum production for a month सबर shall be determined on the basis of single or more inputs. Single input होते हैं लेबर, मोर इनपुट्स होते हैं लेबर और मटेरियल। एक मिनट, पहले दो फिक्रे देखें, उनके दरमियान जो ब्रिज बन रहा है फिक्रा वो देखें। The minimum production for a month बोले shall be determined on the basis of single or more inputs. देखें, the minimum production for a month shall be determined on the basis of single or more inputs. बार बार बोलें, the minimum production for a month shall be determined on the basis of single or more inputs as used in production process, जो प्रोडक्शन प्रोसेस में यूज हो रहे हैं। तो ये दो लाइनें अलग हैं, इनके दरमियान ब्रिज बना लें, शैल बी डिटरमिन्ड। अब आप काफी बड़े हो गए हैं, अगली लाइन पढ़ के ये देखें समझ आ रहा है जो लिखा हुआ है। If minimum production, if minimum production exceeds the actual sale, then minimum production shall be treated as, टिक किया हुआ है, हाँ, हाँ, ये टिक किया हुआ है, then minimum will be treated as quantity sold. If minimum production is greater than actual sale, then minimum production shall be treated as quantity sold. और आखिरी बात, बोर्ड अगर चाहे, बोर्ड में require a class of persons integrate their machines, बस ये बात है।
बोर्ड आपको आपकी मशीन्स इंटीग्रेट करने को कहेगा। वो आपने देखा कई दफ़ा एक मशीन होती है उसमें से गोल सी रसीद निकल रही होती है, उसको सफ़े को सीधा भी करें तो गोल ही रहता है। तो ये कई दफ़ा एटीएम कार्ड जो है वो डलवाते हैं आजकल और आपका पिन नंबर आप डालते हैं तो वहीं से गोल सी रसीद निकल आती है। कई दफ़ा जो है वो प्रॉपर एक पीओएस मशीन टाइप होती है, वहाँ से रसीद निकलती है। तो दुकानों के ऊपर ये जो रसीदें निकलती हैं गोल सी, तो the board may require class of persons to integrate their machines. ये मशीनें क्या करती हैं? इनवॉइस इशू करती हैं, बिल बना के देती हैं। The board may require class of persons to integrate their invoice issuing machines with, with what? With board computerized system. इससे फायदा क्या होगा? For real time reporting of sales. Report क्या, कौन किसको रिपोर्ट कर रहा होगा? Report to FBR. FBR को आप अपनी सेल डायरेक्ट बता रहे होंगे, जैसी जो भी सेल होगी एफबीआर के सिस्टम में अपडेट हो जाया करेगी, आपने दुकान पे इतनी सेल की है, तो उस मशीन को आप एफबीआर के सिस्टम से इंटीग्रेट करा लें। आगे काट दें। अच्छा, थोड़ा सा फोकस करके ना माइंड को अगर आप पढ़ा करें ना तो दो दो घंटे में चीज़ें याद नहीं होंगी, पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट में चीज़ें याद हो जाएंगी। अगर दिमाग के अंदर दही भी चल रही हो और दिमाग के अंदर ये भी चल रहा हो, अभी चाय का टाइम हो रहा है, अभी मैंने खाना खाने जाना है, और फिर दिमाग के अंदर चल रहा है अभी मैंने इस टाइम ये करना है, अभी मैंने घर वालों से बात करनी है, अभी मैंने दोस्तों के पास जाना है, अभी मैंने ये करना है, अभी मैंने वो करना है, तो दिमाग में ऐसी चीज़ें चल रही होंगी, फिर तो आप लेके बैठे रहेंगे, घंटा भी आपको याद नहीं होना। और अगर आप फोकस करके पंद्रह मिनट भी इसको करेंगे तो इंशाल्लाह पंद्रह मिनट भी काफी है सारे के याद करने के लिए। चलें बैठे बैठे इधर ही याद कर लें, घर जाके क्या करना है। Liability to pay sales tax. Following persons are liable to pay in case of sale of goods the person, and in case of imports of goods the person. Board may specify goods. Board may specify goods where person receiving the supply is liable to pay tax. Federal government may collect tax at extra rate in addition to normal. The tax charge here shall not be greater than 18%. Federal government may in place of normal tax laga and collect such tax as it may deem fit. In case of sale of, of what? Natural gas, to whom? कौन? The gas transmission company, Sui Gas, shall charge sales tax at the rate of 18%. Tier 1 retailer shall pay the tax in normal way. Tax shall be charged through bijli ka bill for other than tier 1 retailers. The rates will be sales tax at 5% where bill exceed 20,000, does not exceed 20,000, जहां exceed करेगा तो 7.5. The above tax on other than tier 1 retailers is other than normal, other than 3 and other than, ये कोई और ही है, ये पांच अच्छा साठ है। For goods specified in the minimum production shall be determined on the basis of single or more inputs, and if minimum exceed, बोले if minimum, जोर डालें, if minimum exceed the actual, then minimum shall be considered as sale. The board may require persons to integrate their machines with board system. So this is how you're supposed to move and do the things. <clears throat> अच्छा, ये दो सेक्शन बस करें, थ्री बी और फोर, न्यूमेरिकल स्टार्ट करते हैं। ये दोनों बड़े आसान से सेक्शन है।
आप हैवी बाइक के ऊपर आए और आपने जो है वो सौदा सलफ खरीदा बेगम के कहने पर, और आपने जो सौदा सलफ खरीदा तो दुकानदार ने जिस वक्त बिल बनाया तो दुकानदार पता नहीं पकौड़े खा के क्या चला गया था किस दुनिया में, तो दुकानदार ने बिल बना दिया सौ रुपया जमा बीस रुपए, इस बीस में अठारह नॉर्मल टैक्स हो गया और दो रुपए दुकानदार ने आपसे गलती से ले लिया, ये गलती से ले लिया। ये जो गलती से लिया है इसका नाम एक्स्ट्रा या फर्दर नहीं रख सकते हम, क्योंकि वो लफ्ज़ हमने यूज कर लिया ऑलरेडी। इस दो का अजीब सा नाम बनेगा एक्सेस। अब गवर्नमेंट ने यह कहा कि तुम्हें चाहिए था सौ की चीज बेचते एक सौ अठारह की, दुकानदार ने गलती से बेच दी एक सौ बीस की। गवर्नमेंट ने प्यार से कहा ओ, हमें दे दो ये दो रुपए। देखिए कितने प्यार से ग्रीन लाइन के अंदर आ, दुकानदार ये पैसे हमें दे दो, कोई मसला नहीं। फिर ये भी हम बहस करते हैं कि अगर वो कस्टमर वापस आ जाए या कस्टमर को ख्याल आ जाए, वो वो बहस फिर अलग है। फिलहाल गवर्नमेंट ने कहा ये पैसे हमें दे दो, ऐसे ही परेशान हो रहे हो तुम कि मैं मर जाऊंगा, अल्लाह को जवाब देना होगा, दो रुपये से ज़्यादा ले लिए थे, वो परेशानी तुम्हारी अपनी जगह, लेकिन फिलहाल ये दो रुपये शहबाज शरीफ को जाकर दे दो, नोट कर लें। ऐसी तुम परेशान हो रहे हो, हमें दे दो दो रुपये। ये टैक्स गवर्नमेंट ने लेने को कहा था या आपने गलती से ले लिया है? तो कोई नहीं, गलती में हुकूमत को साथ में लाएं, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए। पढ़ें जी, हाइब्रिड में ये चिनमिन बातें हो रही हैं, प्लीज, और सीधे बैठे, ये क्लास हो रही है, चलें शुक्रिया। अच्छा जी, अ शॉपकीपर या बिजनेसमैन, जो मर्जी आपको पसंद हो लिख लें, दुकानदार लिखना दुकानदार लिख लें। A shopkeeper who has collected any tax under गलती से दो रुपए, a shopkeeper who has collected any tax under गलती से और अदरवाइज जैसे भी, which was not payable as tax, जो टैक्स के तौर पे पेबल नहीं था, which is in excess of actually payable, actually payable कितना है अठारह, उससे एक्सेस है ये, तो क्या करें? ये बड़ी मजे की बात उसने लिखी हुई है। Incidence has been passed on consumer का मतलब बताएं। अब कस्टमर पे बोझ शिफ्ट हो गया, या उर्दू में लिख लें कस्टमर अब नहीं ढूंढा जा सकता। हैवी बाइक पे था, उसको तो अपनी आवाज नहीं आ रही थी, हैवी बाइक वाले को तो नहीं पता चलता पीछे से कोई हॉर्न मार रहा है, उसको तो अपना ही घूं घूं पे पहुंचा होता है।
वैसे हैवी बाइक पे आ जाया करे बंदा, गाड़ी से भी कम टाइम लगता है। एंड the बोझ has been passed on the consumer. जहाज से भी कम टाइम लगता है, जहाज को उड़ाने लैंड करने में काफी टाइम लग जाता है। अच्छा, एंड द बोझ has been passed on the consumer, और कस्टमर आप नहीं ढूंढा जा सकता, पता नहीं वो किसी एक ही दफा इस दुकान पे आया था। हाँ, अगर आपको साबित कर दें कि मेरा रेगुलर कस्टमर है और इसके साथ मैं कभी कभी करता रहता हूँ और फिर वापस भी कर देता हूँ, ये वो, वो फिर और बात है। लेकिन, अ, आमतौर पे कस्टमर कहाँ मिलते हैं, चला गया तो चला गया। And the incidence has been passed on the, और अब कस्टमर ढूंढा नहीं जा सकता क्योंकि उस पर बोझ ट्रांसफर हो गया। तो मैंने कहा कोई मसला नहीं, रिलैक्स हो जाओ, लेट जाओ, <laughs> ये, ये दो रुपये हमें दे दो, the person shall pay the tax to the federal government, दो रुपये हमें दे दो, दे दो ना, दो रुपये हमें दे दो, गवर्नमेंट ने ये दो रुपये मांगे। अच्छा, अब अगला मसला ये आया कि इस बंदे ने गवर्नमेंट को कहा यार अठारह तो ले ले, दो फिर आधा आधा कर लेते हैं। <laughs> गवर्नमेंट ने कहा जान दे, जान दे, मेहरबानी मुझे दे देता ना दो, अब जो होना था उस बंदे के साथ हो गया, मुझे दे दे दो। अब इस बंदे ने आए बाएं शुरू कर दी, इन्होंने कहा छोड़ो परे, बाद में ले लेना, क्या हुआ, ऐसी कैसी बात है। तो इस बंदे ने आए बाएं शुरू किया। अब गवर्नमेंट को चढ़ा गुस्सा, गवर्नमेंट ने कहा जिस तरीके से तुमसे अठारह लेंगे अगर तुम ना दो, वही सारे तरीके दो रुपए को लेने के लगाएंगे। यानी अगर अठारह लेने के लिए तुम्हें डंडे सोटे मारने पड़े तो दो तुमने ना दिए तो भी तुम्हें डंडे सोटे मारेंगे। अगर अठारह लेने के लिए तुम्हारी दुकान बंद करनी पड़ी तो दो लेने के लिए भी तुम्हारी दुकानें बंद कर देंगे। अगर अठारह लेने के लिए तुम्हारा बैंक अकाउंट सीज करना पड़ा तो दो लेने के लिए भी तुम्हारा बैंक अकाउंट सीज कर देंगे। और मेन बात सिर्फ यह है कि रिकवरेबल अकॉर्डिंगली, रिकवरेबल अकॉर्डिंगली का मतलब बताएं, उसी तरह दो रुपए लिए जाएंगे जिस तरह अठारह रुपए। इसकी एक मिसाल देता हूं मैं। कॉलेज वालों ने कहा कि जी आपकी फीस है मिसाल के तौर पे बाईस हजार रुपया एक सब्जेक्ट की, अब ये जो फीस है आपकी बाईस हजार आपने ये जमा करानी करानी है, इसके अलावा टेस्ट ना देने पे पांच सौ रुपए जुर्माना है। अब ऑब्वियसली बाईस हजार लेने के लिए जो तरीके कॉलेज वाले लगाते हैं वो मिसाल के तौर पे ये है कि बाहर बंदा खड़ा कर देते हैं, रिकवर करने की कोशिश करते हैं। आप बाईस हजार आपने दे दिया, अगले दिन आप आए वो बंदा फिर खड़ा था, आपने कहा है तेरी ऐसी की तैसी, उसने कहा पांच सौ जमा करा, टेस्ट वन भी छोड़ा, टू भी छोड़ा, हजार रुपया जमा करा। आपने कहा यार इसमें थोड़ी छोड़ पड़े, आधा आधा कर लेते हैं, कुछ कर ले यार, छोड़ यार इसको तो छोड़ जाने दे मुझे। उन्होंने कहा ना ना पुत्र होन नहीं, इसके लिए भी वही तरीके लगाऊंगा जो तेरे से बाईस हजार लेने के लगाए। तो उसूली तौर पर ऐसी चीज में नरमी होनी चाहिए थी, लेकिन गवर्नमेंट ने कहा कोई नरमी नहीं। पढ़ें जी सख्ती, फिर मैं आपको उर्दू भी लिखवाता हूं, बातें ना करें ना। Amount payable to federal government here, here कितनी अमाउंट पेएबल है? Rupees two. Amount payable to federal government here shall be considered as बकाया जात ऑफ टैक्स। ये बकाया जात ऑफ टैक्स समझा जाएगा। बिल्कुल आपने हुकूमत का टैक्स मार लिया, ये समझा जाएगा अगर आप दो रुपए जमा ना कराएं तो। Amount payable to federal government here shall be considered as बकाया जात of tax and shall be recoverable उसी तरह and shall be recoverable उसी तरह जैसे 18 लेंगे। पता नहीं ये लाइन क्लास के बाद बच्चे मतलब पूछने आए होते हैं, तो मैं इसलिए उर्दू लिखवा रहा हूँ साथ साथ ताकि इस बार बच्चे ना आए। Amount payable to federal government here shall be considered as बकाया जात ऑफ टैक्स। तीन पूरी करके आया करें ना। Shall be considered as बकाया जात of tax and shall be recoverable उसी तरह, कैसे, जैसे 18 लिए जाएंगे। और चंद दिनों बाद आप फिर पहुंचे थे गवर्नमेंट दो ले तो लिया वापस कर दो, मेरी मेहरबानी, दो दे दो, दो मेरा था दे दो। गवर्नमेंट कहेगी refund claim will not be allowed, ये दो रुपये आपको वापस नहीं मिलेंगे, जो मर्जी कर लो तुम, जाओ तो दोबारा जाके लेट जाओ, <laughs> जो मर्जी कर लो तुम, ये दो रुपये तुम्हें वापस नहीं मिलेंगे, तुम्हारी ऐसी की तैसी। <laughs> बर्डन ऑफ प्रूफ साबित करना that the बोझ of tax has or has not been passed to consumer shall be on shopkeeper. Person से मुराद shopkeeper. Burden of proof ये साबित करना that बोझ of tax has been passed on consumer, कि अब वो नहीं मिल सकता, और has not been passed on consumer, अब वो मिल सकता है, shall be on shopkeeper. आजकल तो कैमरास का जमाना है, आप शायद गवर्नमेंट को साबित कर दें कि वो मिल जाएगा। कैसे? गवर्नमेंट को आप बताएं कि यार इस तस्वीर वाला बंदा था, देखो ये आया था पहले और चार दिन बाद दोबारा आ गया था, तो मैंने उसी को दो रुपये वापस कर दिया। अगर आप ऐसा साबित कर दें तो ठीक है, लेकिन अगर आप ऐसा साबित ना कर पाएं तो बस फिर गवर्नमेंट आपसे टैक्स ले लेगी। ये साबित करने का बोझ के बंदा मिल सकता है या नहीं, गवर्नमेंट साबित करेगी या दुकानदार ही बता सकता है। गवर्नमेंट ने तो उसका चेहरा भी नहीं देखा बंदे का आज तक, तो ये सिर्फ दुकानदार बता सकेगा कि बंदा मिल सकता है या नहीं मिल सकता, वो बंदा तो बंदा है। The burden of proof that बोझ has or has not been passed to consumer, has been passed to consumer or has not been passed to consumer. ये बोझ कंज्यूमर को ट्रांसफर हो गया या नहीं हो गया, ये कौन बताएगा? शॉपकीपर बताएगा, वरना गवर्नमेंट यही कहेगी बंदा तो नहीं मिल सकता, आप फिर साबित करें मिल सकता है या नहीं मिल सकता। अच्छा, ये एक चीज हमारे न्यूमेरिकल में चल रही है, that is zero rate. Note नहीं करना कुछ। जीरो रेट में चार चीजें इंक्लूड हैं और तीन चीजें एक्सक्लूड हैं। अगर आपने नोट नहीं करना, एक्सपोर्ट कर दी चीजें बाहर के मुल्क, तो सौ वाली गाड़ी कितने की बेचेंगे? सौ की। अगर कोई फिफ्थ शेड्यूल की चीजें हैं वो भी जीरो रेट होंगी। फिफ्थ शेड्यूल कोई होगा थर्ड शेड्यूल की तरह, हमें उससे कंसर्न नहीं है कि पाकिस्तान में चीजें बिकती हैं फिफ्थ शेड्यूल की, तो अगर कोई फिफ्थ शेड्यूल की चीजें हैं वो आप बेच रहे हैं पाकिस्तान में, वो भी जीरो रेट है।
अगर इंटरनेशनल फ्लाइट कोई जा रही है, उसको आपने ऐसी चीजें बेची जो रास्ते में इस्तेमाल हो जानी है, जैसे फ्यूल, टिश्यू पेपर, खाना रास्ते में इस्तेमाल हो जाना है फ्लाइट के अंदर ही, तो वो भी जीरो रेट है, वो भी जीरो रेट है। लेकिन ऐसी चीज नहीं जैसे आपने पीआईए वालों को आ, कोई फ्रीजर बेच दिया, वो फ्रीजर तो उनके किचन में पड़ा रहेगा, वो तो नहीं रास्ते में इस्तेमाल हो जाना कि आप जहाज में बैठे हो, आप कहें यार सैंडविच बड़ा पसंद आया, फ्रीजर भी साथ ला दो, तो फ्रीजर तो पड़ा रहेगा। तो इंटरनेशनल फ्लाइट को आपने ऐसी चीजें बेची जो रास्ते में इस्तेमाल हो जानी है। और मुल्क के अंदर कभी कहत आ गया, जलजला आ गया, सैलाब आ गया, तो फिर लोकल सेल भी गवर्नमेंट जीरो रेट कर देती है कि हर दुकानदार को हुक्म दे देती है पाकिस्तान में सौ रुपये वाली चीज़ कितने की बेचे, सौ रुपये की, फिर लोकल सेल भी जीरो रेट हो जाती है। और तीन चीज़ें जीरो रेट नहीं है। एक ऐसी चीज़ जो आपने एक्सपोर्ट की लेकिन आपकी नीयत है उसको री इंपोर्ट करने की। हेड ऑफिस और ब्रांच आपस में ऐसी चीज़ें करते रहते हैं कि कोई चीज़ एक्सपोर्ट करते हैं और कहते हैं थोड़े दिनों बाद वापस कर देना। नंबर टू, ऐसी चीज़ जो आपने एक्सपोर्ट करने के लिए एक्सपोर्ट डॉक्यूमेंट्स बनवा लिए, बाद में आपने सोचा मैं एक्सपोर्ट नहीं करता, तो वो तो जाहिर सी बात एक्सपोर्ट नहीं है। और किसी ऐसी कंट्री को आपने चीज़ें बेची जिसको गवर्नमेंट ने कहा था कि अगर इस कंट्री को तुमने चीज़ गाड़ी बेची ना तो फिर सौ वाली एक सौ अठारह की बेचनी है, फिर तो मजबूरन आप एक सौ अठारह की बेचेंगे। तो कितनी चीज़ें जीरो रेट हैं, कितनी नहीं है? चार। Goods exported out of Pakistan, goods specified in fifth schedule. Number three, goods ऐसी कंज्यूमेबल चीजें जो इस्तेमाल हो जानी है लेकिन किस फ्लाइट को बेचनी है, इंटरनेशनल फ्लाइट को। और चौथी बात, कोई जलजला आ गया, सैलाब आ गया, कोई और मुल्क में डिजास्टर आ गया, तो उस वक्त भी गवर्नमेंट कह सकती है सौ वाली चीज कितने की बेचेंगे, सौ की। और तीन बातें जीरो रेट नहीं है। नंबर वन, ऐसी एक्सपोर्ट जिसे री इंपोर्ट कर लेना है। नंबर टू, ऐसी चीजें जो एक्सपोर्ट करनी थी लेकिन नहीं की। और तीसरी चीज, किसी ऐसी कंट्री को बेची जिसको गवर्नमेंट ने कहा हुआ था कि ना बेचो। So that's over for today. इसको पढ़ लें। पहले मैं एक्सेप्शंस पढ़ाऊं। Following goods shall not be charged to tax at the rate of 0%. Exports that are intended to be goods that have been entered for export but are, जिनको आपने एक्सपोर्ट करना था लेकिन export, goods that have been exported to a country specified by federal government. तो गवर्नमेंट का किसी से दुश्मनी होगी कि फलां मुल्क को अगर तुमने चीजें बेची तो फिर तुम एक सौ अठारह की गाड़ी बेचोगे। And the following goods shall be charged to tax at the rate of 0%. बोले कौन कौन सी? गुड्स एक्सपोर्टेड और goods specified in fifth schedule. Number two, supply of खाना, टिश्यू पेपर, फ्यूल। फ्यूल भी रास्ते में इस्तेमाल हो जाता है, मैं ये नहीं कह रहा फ्यूल खत्म हो जाता है, खत्म हो गया तो फिर तो अच्छा। तो सप्लाई ऑफ खाना, टिश्यू पेपर और फ्यूल, शर्त यह है कि रास्ते में इस्तेमाल हो जाए, फॉर इस्तेमाल।
अबोर्ड का मतलब टू नहीं है, लेकिन मैं टू समझने के लिए लिख रहा हूँ। अबोर्ड का मतलब बाद में बताऊँगा। अब अगर आप अबोर्ड को स्किप करके टू पढ़ें तो फिर आपको याद हो जाएगा। सप्लाई ऑफ खाना फॉर इस्तेमाल to a conveyance proceeding to a destination outside Pakistan. ऐसी कन्वेंस को आपने चीजें बेची हैं जो कहां जा रही है? बोर्ड का मतलब होता है बोर्डिंग पास वगैरह बन गए हैं सवारियों के, और सवारियों ने बस जहाज पे बैठना है और जाना है। तो ये एक टर्मिनोलॉजी है जो एयरपोर्ट्स पे यूज होती है, बोर्डिंग पास बन गए हैं, अबोर्ड इसको कहते हैं। तो अबोर्ड ही लफ्ज लिख के आइएगा, लेकिन अबोर्ड का मतलब टू नहीं होता, टू आपके याद रखने के लिए लिखा है ताकि फिक्रे की सेंस बने कुछ, वरना बोर्ड बड़ा मुश्किल लफ्ज है इधर, हम उर्दू दानों के लिए ऐसी अंग्रेजी पढ़ना जरा मुश्किल है। चलें जी, सप्लाई ऑफ खाना फॉर इस्तेमाल, किसको खाना सप्लाई किया है? टू अ कन्वेंस। वो कन्वेंस कहाँ जा रही है? प्रोसीडिंग टू अ डेस्टिनेशन। आंखें बंद करें, चलें जी, चीचनिया पहुंचे हुए थे, बोस्निया पहुंचे हुए थे, तो आउटसाइड पाकिस्तान। ये नहीं कि आप लाहौर से कराची जा रहे हो कहीं यार मुझे इंटरनेशनल इंटरनेशनल फील आ रही है। अच्छा, such other goods as federal government may specify whenever circumstances exist to take immediate action, जब कोई इमीडिएट एक्शन मुल्क में लेना पड़े। क्यों लेना पड़ा? नेशनल सिक्योरिटी, लोग घरों से बाहर ही नहीं निकले डर के, नेचुरल डिजास्टर कोई आ गया, नेशनल फूड सिक्योरिटी कहत पड़ गया, कोई इमरजेंसी सिचुएशन आ गया मुल्क में, और इंप्लीमेंट बारिश <laughs> और implementation of bilateral and multilateral agreement. Bilateral क्या बताया था? दो मुल्कों से मुआहिदा, और मल्टीलैटरल दो से ज्यादा मुल्कों के। और आपको पता है एग्रीमेंट्स विद कंट्रीज होते हैं, एग्रीमेंट्स विद कंट्रीज, जैसे कोई सैलाब ज़लज़ला आते हैं तो मुख्तलिफ लोगों मुल्कों से लोग मदद करने के लिए आ जाते हैं। इंप्लीमेंट हो रहा है bilateral and multilateral agreement with different countries. आखिरी बात ये, बाकी कल पढ़ेंगे ये वाला। अच्छा, जीरो रेट वाले का न्यूमेरिकल कैसे सॉल्व होता है? आउटपुट इसका कितना होता है? जीरो। लेकिन अगर इसने टायर लगाए हुए हैं गाड़ी में तो जनरल टायर को तो पैसे पे करके आया होगा, तो इस अठारह का क्या होता है? लेकिन मैंने कहा था इस तरह सॉल्व नहीं करना पेपर में, बस ये अठारह चिन्ह पे लिख देना न्यूमेरिकल की, याद आ रहा है? अगर किसी एक्सपोर्टर पे गवर्नमेंट को गुस्सा चढ़े तो गवर्नमेंट कह देगी मैं तुझे सोलह का रिफंड करूंगी। इसने कहा क्यों? गवर्नमेंट ने कहा मेरी मर्जी। तो ये एक अजीब सी बात है, लिख लें। अगर गवर्नमेंट को किसी पे गुस्सा चढ़े तो रिफंड उसका कम भी कर सकती है। वैसे एक्सपोर्टर को असूली तौर पे पूरा अठारह रुपए क्या हो जाना चाहिए रिफंड, क्योंकि इसने इतना अच्छा काम किया है कि अपनी प्रोडक्ट इतनी अच्छी बनाई है कि बाहर के मुल्कों से ऑर्डर आ रहे हैं। पहुंची हुई सरकार पॉजिटिव मनी में। Federal government may restrict input, tax credit को ब्रैकेट में ले लें। इनपुट के साथ टैक्स रेट क्यों लिखा होता है? क्योंकि टैक्स रेट भी माइनस होते हैं ना उधर, तो इनपुट भी क्या होता है? माइनस होता है फेस पे आके। तो फेडरल गवर्नमेंट में रिस्ट्रिक्ट इनपुट, वैसे इनपुट कितने? अठारह, रिस्ट्रिक्ट करके कितने? सोलह। Federal government may restrict input for person making a may या शेल, तो कभी कभी जनरल रूल नहीं है, कभी कभी गवर्नमेंट ऐसा कर देगी, किसी का इनपुट रिस्ट्रिक्ट कर देगी।
इनपुट मिलना कितना है इसको वापस? लेकिन मिलेगा कितना? सोलह। अच्छा जी, ये एक फैक्ट्री है, पता नहीं केड़ी फैक्ट्री है ये। फैक्ट्री है, फैक्ट्री के अंदर मशीनें लगी हुई हैं, घोड़े लग रहे हैं। फैक्ट्री के अंदर मशीनें लगी हुई हैं और फैक्ट्री में कोई ना कोई रॉ मटेरियल भी यूज हो रहा होगा, ऐसा ही है। फैक्ट्री की लैंड बिल्डिंग भी होगी, फैक्ट्री में पंखे भी लगे होंगे, फैक्ट्री के अंदर जो है वो कोई ना कोई कुर्सियां भी लगी होंगी, फैक्ट्री के अंदर कुछ ना कुछ चल रहा होगा। जैसे ये एक फैक्ट्री है, बंदे को इग्नोर करें, इसके अंदर कोई मशीनें भी लगी होंगी, लैंड बिल्डिंग भी होगी, प्लांट मशीनरी, ये सारी चीजें होंगी। अब आज हम फैक्ट्री के अंदर घुसेंगे और फैक्ट्री के अंदर घुसकर हम आपको कुछ बातें बताएंगे। आप तशरीफ ले आए पेज 482 पर। सिर्फ डायग्राम देखनी है आपने, दाएं बाएं नहीं पढ़ना, अनलेस कि मैं खुद पढ़ाऊं। फैक्ट्री के अंदर मशीन भी होगी, फैक्ट्री के अंदर डॉलेंस की बुक्स हैं, डॉलेंस की फैक्ट्री में हम गए हैं। फैक्ट्री के अंदर रॉ मटेरियल भी होगा, रॉ मटेरियल में प्लास्टिक पड़ा होगा एसी बनाने के लिए, मोटरें पड़ी होंगी, जालियां पड़ी होंगी और कोई और डिवाइसेस छोटी छोटी पड़ी होंगी जो एसी में जो चीजें डलती हैं, तारें होंगी, स्विच बोर्ड होगा, ये होगा, वो होगा, स्विच होंगे, ये सारी चीजें होंगी। तो फैक्ट्री के अंदर रॉ मटेरियल भी होगा। इस रॉ मटेरियल को मशीन से गुजारेंगे एक तरफ से, दूसरी तरफ से एसी बाहर निकल आएगा। तो फैक्ट्री के अंदर मशीन भी होती है, फैक्ट्री के अंदर रॉ मटेरियल भी होती है। बाकी फैक्ट्री की ये बिल्डिंग है, बिल्डिंग के अंदर जो इधर वाली दीवार है वो मैंने आपके सामने जरा खोल के दिखा दी है। दीवार के ऐसे हमने आला इस्तेमाल किया कि दीवार के अंदर हमें नजर आ रहा है। टेक्नोलॉजी अपनी एक्सट्रीम पे पहुंच गई है, दीवार के अंदर हमें नजर आ रहा है। दीवार के अंदर ईंटें लगी हुई हैं, इसे कहते हैं बिल्डिंग मटेरियल। दीवार के बाहर पेंट लगा हुआ है, अजीब सा पेंट, दीवार के बाहर पेंट है। दीवार के अंदर वायर्स और केबल्स हैं, जिसे अंडरग्राउंड वायरिंग कहते हैं। तो मिसाल के तौर पर अब जो है वो बहुत सी चीजें ऐसी हैं, जैसे इधर लाओ, अब ये वाला एसी है, इसकी तारें आपको नजर नहीं आ रही बिजली की। क्या मतलब? ये वायरलेस एसी बनाया इन्होंने, इसकी कोई तार नहीं है, कुछ भी नहीं है, बस ऐसे ही चलता है बिजली के बगैर। तो इसकी तारें कहाँ हैं? दीवार के अंदर। तो ये वही दीवार है जिसमें अनारकली को चुनवाया गया था। अच्छा, तो आज हम इस दीवार के अंदर चले गए हैं, अनारकली तो अब नहीं है इसमें, तो आज हम दीवार के अंदर जा रहे हैं इस दीवार के। ओके, हमारा लॉ मेकर बड़ा कंजूस है, बल्कि फ्लाई चूस है। वो कहता है कि आपने कल के सवाल की तरह मशीन की परचेज को वर्किंग वन में ले जाना है और इनपुट मशीन के नाम से क्लेवर के न्यूमेरिकल में और जो कल हमने न्यूमेरिकल कराया था, मशीन की परचेज पर इनपुट मैं आपको रिकॉर्ड करने दूंगा। मशीन आपने लाख रुपए की खरीदी तो अठारह हजार रुपये आपका इनपुट होगा, वो आपको मैं रिकॉर्ड करने दूंगा सवाल में। रॉ मटेरियल आप खरीदें, किया गाड़ी वाले टायर खरीदें, लोहा खरीदें, ये आपकी नॉर्मल परचेज है, मैं इंशाल्लाह इसको टिक कर दूंगा, अलाउ कर दूंगा। लेकिन हमारा लॉ मेकर कहता है कि आप बिल्डिंग मटेरियल के अंदर जो मर्जी इस्तेमाल कर लें, मैं आपकी परचेज अपडेट कर दूंगा, क्रॉस क्रॉस क्रॉस, मैं इसकी परचेज रिकॉर्ड नहीं करने दिया करूंगा। क्योंकि लॉजिक उसकी शायद ये है कि ये बिल्डिंग मटेरियल और वायर्स और केबल्स ये एसी के अंदर रॉ मटेरियल के तौर पर इस्तेमाल नहीं हो रही, बल्कि ये हमारी दीवारों के अंदर लगी हुई है और ये डायरेक्टली चीजें बनाने में हेल्प नहीं कर रही। शायद लॉ मेकर समझ रहे हैं कि मशीन डायरेक्टली सिर्फ हेल्प कर रही है चीजें बनाने में, ये चीजें डायरेक्टली इनडायरेक्टली तो हेल्प कर रही है, जाहिर बात है। हमने ये तो नहीं आइंदा करेंगे चलो यार ये तुमने अलाउ नहीं करते तो चलो हम दीवार बनाए बगैर जो मशीन रख लेते हैं, फिर तो मशीनें चोरी होने लग जाएंगी, तो दीवारें बनाना तो जरूरी है, लेकिन फिर भी वो कहता है इसकी परचेज हम आपकी डेड कर दिया करेंगे। तो जब कभी न्यूमेरिकल में आया करेगा working one purchase of raw material, हम बड़े खुशी से अठारह परसेंट लगाया करेंगे, परचेज ऑफ मशीन हम खुशी से अठारह परसेंट लगाया करेंगे, लेकिन आया करेगा purchase of building material, purchase of wires, purchase of cables for use in building material, फिर हम इसकी परचेज क्या कर दिया करेंगे, डेड कर दिया करेंगे, इस परचेज को रिकॉर्ड नहीं किया करेंगे। और अब हम डॉलेंस के एडमिन ऑफिस में चलते हैं। एडमिन ऑफिस तो छोटा सा होता है, फैक्ट्री जितना बड़ा नहीं होता। एडमिन ऑफिस में तो बंदे बैठे होते हैं, एडमिन ऑफिस फैक्ट्री तो नहीं होता। एडमिन ऑफिस, एडमिन ऑफिस, अब एडमिन ऑफिस के अंदर ये बंदे बैठे हुए हैं, बस और क्या हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा। तो ये एडमिन ऑफिस के अंदर जो बंदे बैठे हुए हैं, तो इसमें अकाउंटेंट्स बैठे होंगे और कोई लोग बैठे होंगे। भाईजान को उठा दो, एडमिन ऑफिस आ गया। तो एडमिन ऑफिस में पंखे चल रहे होंगे, डॉलेंस ने एम्प्लॉइज को गाड़ियां लेके दी होंगी, डॉलेंस गीजर इस्तेमाल कर रहे होंगे, डॉलेंस वाले ओवन इस्तेमाल कर रहे होंगे। अब ये मशीनें नहीं है, डॉलेंस वाले एम्प्लॉइज को कुर्सियों पर बैठाते होंगे अपने, ये तो नहीं कहते होंगे घर से टाट ले आना। डॉलेंस वाले ने जनरेटर को खरीदा होगा, लाइट चली जाती होगी। हमारा लॉ मेकर इतना कंजूस है, सबकी परचेज को डेड कर रहा है, क्रॉस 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 क्रॉस, सारे फिक्स्ड एसेट की परचेज डेड होगी, फारग होगी, खत्म। वाई? शायद वो समझ रहे कि ये चीजें एसी बनाने में हेल्प नहीं कर रही डायरेक्टली। उसको सिर्फ ये लग रहा है, बड़ा छोटी सोच है उसकी, उसको सिर्फ ये लग रहा है कि मशीन और रॉ मटेरियल मिलके एसी बना रहे हैं और दुनिया की कोई चीज हेल्प नहीं कर रही एसी बनाने में। तो भाईजान ये सारी परचेजेस हमने डेड कर दी। अब आज आके कंक्लूजन क्या बनेगा कि हम परचेजेस को कैसे डील किया करेंगे, how we will deal with purchases. अगर परचेज हुई रॉ मटेरियल की, फिनिश गुड्स की, रॉ मटेरियल होता है आपने चीजें बना के बेचनी है, फिनिश गुड होता है आपने खरीद के बेचनी है, फिर हम इंशाल्लाह उस पर अठारह परसेंट लगा दिया करेंगे पेपर में। अगर परचेज हुई फिक्स्ड एसेट्स की और उसमें आपने प्लांट खरीदा या मशीन खरीदी, तो कल वाले न्यूमेरिकल की तरह हम अठारह परसेंट लगाया करेंगे। एक और चीज है जो वो इंकरेज कर रहा है बार बार, पीओएस मशीन, इलेक्ट्रॉनिक कैश रजिस्टर, ये मैंने अभी नहीं बताया था, आप बता रहा हूं। ये अगर आपने कोई छोटी मोटी मशीन खरीद ली, इस पर भी अठारह परसेंट आपको लगाने देगा। इसके अलावा आप एसी खरीदें, ओवन खरीदें, जनरेटर खरीदें, बिल्डिंग मटेरियल खरीदें, जो मर्जी चीजें खरीदें मशीन के अलावा, सारे फिक्स्ड एसेट का इनपुट डेड हो जाएगा।
इन फिक्स्ड एसेट्स को अकाउंटिंग के टीचर दिखाते हैं प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट में, और इसको अकाउंटिंग के टीचर दिखाते हैं करंट एसेट में, स्टॉक में। अगर आप बिजली खरीदें, आप मैन्युफैक्चरर हैं, फैक्ट्री में बिजली इस्तेमाल हो रही होगी, बिजली बिजली खरीदें कोई मसला नहीं, ये आपकी नॉर्मल परचेज है, इस पर उसको एतराज नहीं है। अगर आप सर्विसेज बाय करें, कोई अकाउंटिंग सर्विस बाय करें, कोई टीसीएस की सर्विस बाय करें, कोई लॉयर की सर्विसेज बाय करें, इस पर भी उसको कोई एतराज नहीं है। अगर क्वेश्चन खामोश है तो हम इस परचेज ऑफ सर्विस पर अठारह परसेंट लगाएंगे, लेकिन अगर क्वेश्चन कह रहा है कि इस परचेज को डेड कर दो, if question is saying it is not allowed, असल में सर्विसेज हमारे सिलेबस में नहीं है, इसलिए सर्विसेज में जब भी कोई सर्विस आएगी ना तो वो सवाल बता दिया करेगा कि ये सर्विस not allowed है, तो हम उसकी परचेज पे अठारह नहीं लगाया करेंगे, और सवाल साइलेंट होगा तो उसकी परचेज पे अठारह लगा दिया करेंगे। तो आप बता दें जी हमारी परचेजेस कितने किस्म की हो गई। परचेज ऑफ फिक्स्ड एसेट, इसमें सिर्फ दो चीजें अलाउड है, नंबर वन प्लांट मशीन और इलेक्ट्रॉनिक कैश रजिस्टर। इसके अलावा सारे फिक्स्ड एसेट की परचेज डेड हो गई। अगर हम रॉ मटेरियल फिनिश गुड परचेज करें, वो ऑब्वियसली हमारी एक जेन्युइन परचेज है, उसको इंशाल्लाह हम रिकॉर्ड किया करेंगे। और अगर हम परचेज करें बिजली, उस परचेज पे भी अठारह परसेंट लगाया करेंगे। और अगर हम परचेज करें सर्विसेज और सवाल कुछ ना कह रहा हो तो सर्विस की परचेज पे अठारह परसेंट लगा दिया करेंगे, और अगर सवाल कुछ कह रहा है तो उसकी परचेज पे अठारह परसेंट नहीं लगाया करेंगे। ये सारी बातें हमने थ्योरी में नहीं पढ़ी अभी तक, जगह जगह पढ़ेंगे, थोड़े दिन आने दें, जगह जगह पढ़ेंगे, but the concept is over from my side, note it down. Hybrid में इसकी कर दें सही, क्या कराना है, ठीक है ओके। चलें जी, कौन सा सवाल कल किया था? अजहर वाला, अजहर वाला। अगला सवाल खोलें आप जरा, आज एक फुल फ्लैश सवाल शुरू करें। पेज 512, Faiz Associates is a partnership concern and registered under Sales Tax Act 1990 as a manufacturer. बस बाद में नोट कर लीजिएगा, मुझे एंड पे याद रहेगा, मैं तस्वीर खोल दूंगा। मैन्युफैक्चरर भी है, चीज़ें बना के भी बेच रहे हैं, कम एक्सपोर्टर, डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूट भी कर रहा है, बड़ी बड़ी गाड़ियां भी खरीदी हैं, डिस्ट्रीब्यूशन का काम भी करता है। उसने आपको ये डेटा प्रोवाइड किया, पेज 512। अच्छा जी, हमने काम किया करना है, हमने जैसे ही सवाल आएगा ना, हमने उसमें इंक्लूड का लफ्ज़ ढूंढा करना है। दो जगह आ रहा है इंक्लूड का लफ्ज़। इंक्लूड के लफ्ज़ का मतलब ये होगा कि ऊपर वाले डाटे में कुछ मसला है। जैसे नहीं होता था admin selling expense include, cost of sale include, उधर हम शुरू में नहीं ढूंढते थे, इधर शुरू में ढूंढा करना है। अब किस में इंक्लूड है? Sale of taxable goods to registered customer. ये फिगर कहीं ढूंढे, सबसे पहली वाली फिगर है ये, sale of taxable goods to, इसको टिक कर लेंगे, इस फिगर में कोई मसला है। इसका मतलब है जब हम सवाल शुरू करेंगे तो 3450 को अंदर रख के सेट करेंगे। आगे चलें, purchase from registered supplier, purchase from registered supplier, तो इस फिगर में मसला है 2 मिलियन वाली में। एक और भी लिखा हुआ है परचेज फ्रॉम रजिस्टर्ड सप्लायर, लेकिन ये एग्जाम टाइप चीजें इनको छोड़ें भी। परचेज फ्रॉम रजिस्टर्ड सप्लायर, तो इस फिगर में मसला है। डन। इन दो फिगर्स में मसला है, बाकी फिगर्स में अल्लाह का शुक्र है कोई सेटिंग वेटिंग करने की जरूरत नहीं है। बाकी फिगर्स को हम एज इट इज उठा सकते हैं, जो मर्जी करना चाहें करें, लेकिन इन दो फिगर्स को जब भी हम सवाल में यूज करेंगे थोड़ा सा अंदर रख के। चलें जी, सवाल स्टार्ट करें। वर्किंग नंबर 1, पहला सफा छोड़ दें फेस के लिए। वर्किंग 1 के लिए आपने 12 लाइनें छोड़नी है, कल इंशाल्लाह वर्किंग 1 करेंगे। 12 लाइनें छोड़नी है वर्किंग 1 के लिए। अभी मेरे पास जगह खुली है इसलिए मैं 12 लाइनें नहीं छोड़ा। वर्किंग 2, अपोर्शनमेंट ऑफ इनपुट, इसमें आपकी क्या क्या आ जाएगी? Taxable sale, zero rate sale और एग्जेम्प्ट सेल, और आगे 3 कॉलम आ जाएंगे, सेल, इनपुट और इनपुट मशीन। इसके बाद वर्किंग 3 आएगी। वर्किंग 2 में लाइनें कोई नहीं छोड़नी, बस एक टोटल के लिए लाइन छोड़नी है बस। और वर्किंग 3 क्या होगी? टैक्सेबल सेल। पहले बता दें क्या होगी, सेल टू रजिस्टर्ड, 10 लाइनें छोड़ के या 7-8 लाइनें छोड़ के सेल टू अनरजिस्टर्ड। और सेल टू रजिस्टर्ड में कोई अदर सेल भी इंशाल्लाह आई तो मैं बता दूंगा कौन सी।
Let's start. Sale of taxable goods to registered customer. गाड़ी टैक्सेबल होती है, डॉलेंस रजिस्टर्ड है, हम किया है। सेल टैक्सेबल टू उधर डालेंगे कितनी, अंदर रखें, अंदर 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 रखें, 3450। Sale taxable to unregistered, sale taxable to जी, इसको आउटर कॉलम में लिख दें, खैर इसमें कोई मसला नहीं है। इस्तेमाल हो जाने वाली चीजें बेची हैं पीआईए की इंटरनेशनल फ्लाइट को, जीरो रेट सेल। और जीरो रेट सेल पाकिस्तान में भी कुछ की है, मेरे ख्याल से कोई जलजला के कहत इस तरह का सिलसिला आ गया होगा तो पाकिस्तान में भी जीरो रेट सेल की है। ये दोनों की दोनों ही क्या हो गई, जीरो रेट। ये इंटरनेशनल फ्लाइट है और चीजें रास्ते में इस्तेमाल हो जानी है, ये दोनों जीरो रेट सेल होगी। कितनी जी, 500 जमा 700, 1200। परचेज इन लेट हिम, परचेज इंशाल्लाह कल देखेंगे। Sale of taxable goods to registered customer include, sale of taxable goods to registered customer include goods amounting to 80,000 sold to Hafiz brother महीने के आखिरी दिन। हमारा महीना जनवरी है सवाल का, महीने के आखिरी दिन हाफिज ब्रदर्स को हमने चीजें बेची हैं। हाफिज ब्रदर ने जनवरी में कारोबार अपना शुरू किया और उसने एक एप्लीकेशन दी हुई है सेल्स टैक्स में अपने आप को रजिस्टर करवाने की 30 जनवरी को। However no registration was issued till 31 जनवरी। 30 जनवरी को उसने गवर्नमेंट को एप्लीकेशन दिया मुझे रजिस्टर कर दो, और हमें 31 जनवरी को आके कहानियां सुना रहे हैं, एक दिन हो गया अभी तक गवर्नमेंट ने मुझे रजिस्टर नहीं किया। वो भाई तू यूरोप में बैठे किधर बैठे, तेरी मेहरबानी भाईजान। 30 जनवरी को उसने गवर्नमेंट को कहा मुझे रजिस्टर कर दो, और 31 जनवरी को मेरे पास आके चीजें लेके जा रहा है और कह रहे हैं अभी तक मुझे गवर्नमेंट ने रजिस्टर नहीं किया, एक दिन हो गया है। कई मसले हो सकते हैं, हो सकता है इसने इसका बैंक अकाउंट सर्टिफिकेट ना जमा कराया हो भी, हो सकता है इसने बिजली के मीटर की तस्वीर सही तरह से ना लगाई हो, याद है क्लास ली थी, हो सकता है इसने जो है वो अपनी मल्टीपल ब्रांचेस की डिटेल ना दी हो, कहां कहां मेरी ब्रांचेस हैं। कई मसले हो सकते हैं जिसकी वजह से गवर्नमेंट ने इसे रजिस्टर ना किया हो। अब आप बताएं ये आपको सेल टू रजिस्टर्ड लग रही है या ये बंदा अनरजिस्टर्ड है? अनरजिस्टर्ड है। ओए इंक्लूड इन हमने इसे रजिस्टर्ड की सेल में डाल दिया है। क्या करें? निकालना नहीं है, रीक्लासीफाई करना है। निकाल के कहीं और डालना भी है, खाली निकालने से काम नहीं चलेगा। इस क्लास का बच्चा, इस क्लास में किसी और क्लास का बच्चा बैठा हुआ है, उसे निकालना नहीं है, निकाल के खींच के उधर पहुंचा के भी आना है। तो ये सेल किसको है? अनरजिस्टर्ड बंदे को, क्योंकि उसे अभी तक रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं मिला। पता नहीं क्या रीजन है क्यों नहीं हुकूमत रजिस्टर करी, तो उसे अभी तक रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं मिला, तो ये सेल है अनरजिस्टर्ड को, हमने कहां इंक्लूड कर दिया है? क्या करें? कितना? सेल टू हाफिज ब्रदर्स, क्या डाल, वहां से निकाल दें और यहां पे रिक्लासीफाई कर दें। मेक सेंस? सेंस मेक कर रही है, सेंस मेक। ओके नेक्स्ट, ये पढ़ी किसमें थी वैसे? सेल टू रजिस्टर्ड में, हमने इसे कहां डाल दिया? Sales to registered customer include the following goods having market value of 6 lakh were sold to बाजी परवीन, आज जानने वाली बाजी फॉर रुपीज 5 लाख। 6 लाख वाली चीज जानने की वजह से 5 लाख की बेच दी। हमने वीओएस के डेफिनेशन में पढ़ा था कि जानने वाले को सेल होगी फेयर वैल्यू पे। मुझे बताएं हमारी सेल में कितने पे पड़ी है? 6 लाख पे नहीं पड़ी हुई, उसने लिखा है हैविंग 6 लाख, इनकी प्राइस 6 लाख है, वर सोल्ड फॉर 5 लाख। हमारी सेल में कितने पे पड़ी है? तो जानने वाले की सेल को फेयर वैल्यू पे बता दें क्या करें? नहीं, 100 रुपये ऐड नहीं करना, ये तो शॉर्टकट है, पूरा करें, पूरा करें, 100 रुपया नहीं ऐड करना, इससे गुजारा नहीं चलेगा। आई कैप नहीं इस तरह करा के 100 रुपये ऐड कर दें। आप परवीन को जरा प्रोटोकॉल दें, कैसे? सेल में कितना पड़ा हुआ है? 500, अलग से लाइन डालें, सेल टू परवीन 600। रेक्टिफिकेशन करने को नहीं मैं कह रहा कि दोनों का डिफरेंस ले लें, इस तरह ना किया करें पेपर में। क्या करें? रॉन्ग फिगर कितनी है, रॉन्ग को उल्टाएं, ओरिजिनल फिगर कितनी है 600, उसे रिकॉर्ड करें, प्रॉपर तरीके से लेकर चलें ताकि नजर आए सेल टू परवीन अलग से, परवीन को प्रोटोकॉल दें, अलग से लाइन बनाए उसके लिए, जैसे हाफिज ब्रदर के लिए अलग से लाइन बनाई है इधर, माइनस एटी प्लस एटी, लेकिन ये है तो रजिस्टर्ड, इसमें कोई मसला नहीं, लेकिन इसको सेल 600 पे होनी चाहिए थी, हमने किस पे किया है? 500। अच्छा जी, थर्ड शेड्यूल वाली जो चीजें हैं उनमें किसी को याद हो टैक्स कैसे लगता है रिटेल प्राइस में? ये हमने पढ़ा था, तुम्हें याद हो कि ना याद हो, हमें याद है page 475। For sales specified in third schedule, sales tax shall be charged the rate of, of retail price. और यकम जनवरी 18 कंपनी ने लॉन्च की है who who toothbrush which is covered under third schedule. The retail price of toothbrush is 100 रुपया, बड़ा सस्ता सामान है, 100 रुपए का एक टूथब्रश मिल रहा है रिटेल प्राइस, उसके डब्बे पे 100 रुपये लिखा हुआ है, लेकिन क्योंकि पहला महीना था लॉन्चिंग का इसलिए हमने डिस्काउंटेड प्राइस दे दिया 75। उस इलाके वाले, उनके दांत बड़े खराब थे, 4000 टूथब्रश पहले महीने में निकल गए, 4000 टूथब्रश हमने बेचे, टूथब्रश 4000 बेचे हमने। बता दें जी हमने सेल में कितने पे डाले हुए हैं?
75। एक लाइन पढ़ें, However, being the first month of launching, it was sold at 75. तो हमने सेल में कितने पे डाले हैं, लेकिन लॉ क्या कह रही है, सेल किस पे बुक होनी चाहिए? वही वाला काम करते हैं प्रवीण वाला, लेकिन फिगर निकालनी पड़ेगी क्योंकि क्वांटिटी दी हुई है ना, फिगर निकालनी पड़ेगी। ऐसी जरा साइड पे जाकर रॉन्ग फिगर, कितने टूथब्रश कितने का सेल में डाला, 3 लाख रुपए, लेकिन ओरिजिनल प्राइस या रिटेल प्राइस कितने टूथब्रश, 4000, कितने का सेल पे डालना चाहिए था, हमने किस पे सेल किया डिस्काउंट पर। इन दोनों का डिफरेंस लूं या किसी और तरीके से करूं? किसी और डिफरेंस नहीं लेना इनका। आप बता दें कंपनी को कितने पैसे आए, 3 लाख, लेकिन सेल्स किस पे बुक करनी है? यही तो लॉ, अजीब सा लॉ, इसी को तो लॉ अजीब कहते हैं। लॉ तो यही तो लॉ होता है, आप कर कुछ और रहे होते हैं, हो कुछ और रहा होता है। रुपीज इन थाउजेंड में सवाल, फिर आखिरी 3 जीरो उड़ा दें। रुपीज इन थाउजेंड में सवाल कर रहे हैं हम सवाल। बताएं क्या करूं, क्या माइनस करूं? इधर जगह नहीं है मेरे पास, चलें थोड़ी सी बना लेते हैं जगह। माइनस तीन सौ, तीन सौ माइनस करके और क्या लिखूं, सेल ऑफ टूथब्रश कितने, 4000 जरब, या फिर डायरेक्ट भी 400 लिख दें, लेकिन कैलकुलेशन शो कर दीजिएगा। तो कितने से सेल उल्टा दी जितने पे पड़ी थी, और कितने पे रिकॉर्ड कर दी, 4 लाख। बिल्कुल टाइम निकाल के आइएगा, इसे खत्म कर लेंगे। हाँ नहीं नहीं क्लास में करेंगे इंशाल्लाह। तो अब आप हज़रात तशरीफ़ ले जाएं। और, अ, चैप्टर 23 का कौन सा क्वेश्चन होमवर्क में करना है? क्वेश्चन 4। टेस्ट का सिलेबस बता दिया था, चैप्टर 2 है और चैप्टर 21 है, रूल 11 तक।